हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे कक्षा दसवीं हिंदी व्याकरण का पूरा सिलेबस। दसवीं कक्षा में व्याकरण में कौन कौन से टॉपिक एग्जाम में आने वाले हैं और आपके कोर्स में व्याकरण में से क्या क्या है, ये सब आज के वीडियो में देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। इसके साथ ही कक्षा दसवीं हिंदी व्याकरण की तैयारी आपको कैसे करनी है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो दसवीं हिंदी व्याकरण का जो कोर्स दे रखा है उसके अनुसार सबसे पहला है पद्य साहित्य का इतिहास एवं काल विभाजन। तो पद्य साहित्य का इतिहास मतलब है हिंदी साहित्य के इतिहास की ही यहाँ बात हो रही है और उसके काल विभाजन, जिसमें है रीतिकाल, आधुनिक काल और आधुनिक काल में भी है प्रयोगवाद, प्रगतिवाद और नई कविता। आधुनिक काल में आपको पढ़ना है प्रयोगवाद, प्रगतिवाद और नई कविता। इसके साथ रीतिकाल भी आपके कोर्स में है। इसके बाद जो अगला टॉपिक है वह है काव्य की परिभाषा एवं भेद। काव्य की परिभाषा एवं भेद और इसमें मुख्य रूप से प्रबंध काव्य के भेद देखने हैं। तो प्रबंध काव्य के जो भेद हैं और भेद के भी जो भेद है वो सारे ही आपके कोर्स में हैं। तो काव्य की परिभाषा एवं भेद से संबंधित कौन कौन से प्रश्न एग्जाम में आते हैं, उसमें से कौन कौन से महत्वपूर्ण हैं, इसके वीडियो अलग से बनाए जाएंगे जिसमें हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की बात करेंगे और इस टॉपिक से, ठीक है, जैसे काव्य की परिभाषा एवं भेद है, इसमें से कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं उन सबकी भी हम तैयारी करेंगे। इसके बाद है रस, इसमें है रस के अंग एवं रस के प्रकार उदाहरण सहित। तो रस के जो भी अंग है उसके जो भी प्रकार है उदाहरण सहित हमें याद करना है। और रस से संबंधित एक क्वेश्चन आपके वैकल्पिक प्रश्नों में भी आता है, मतलब एक नंबर में, तो यह भी हमें अच्छे से तैयार करना है। और रस से संबंधित एक वीडियो बनेगा जिसमें पूरे ही रस से संबंधित सारे क्वेश्चन होंगे। आपकी हिंदी व्याकरण की संपूर्ण तैयारी होने वाली है। इसके बाद है छंद। छंद में मुख्य रूप से हमें याद करना है दोहा एवं चौपाई, ठीक है, दोहा एवं चौपाई और इनके उदाहरण। इसके बाद है अलंकार। तो अलंकार जो आपके कोर्स में वो है मानवीकरण अलंकार, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार और अन्योक्ति अलंकार। ये चार अलंकार आपको कोर्स में दे रखे हैं आपके सिलेबस में। तो ये चारों ही अलंकार हम तैयार कर लेंगे बहुत ही सरल तरीके से उदाहरण सहित। इसके बाद है शब्द गुण का सामान्य परिचय। तो इसमें शब्द गुण की परिभाषा, इसके प्रकार, प्रकार की परिभाषा और उदाहरण भी आएंगे। इसके बाद जो अगला टॉपिक है वह है गद्य की प्रमुख एवं गौण विधाएं। तो यहाँ हमें इसकी प्रमुख विधाएं भी तैयार करनी होगी और गौण विधाएं भी, और इससे संबंधित जो जो प्रश्न बन सकते हैं वह हम तैयार करेंगे। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी हम आपको बताएंगे कि कौन कौन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको तैयार कर लेना चाहिए। गद्य की जो प्रमुख विधाएं हैं उसमें है निबंध, कहानी, नाटक, उपन्यास, आलोचना। और गौण विधाओं में आ जाते हैं आत्मकथा, संस्मरण, साक्षात्कार, जीवनी, आदि। तो इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद जो अगला टॉपिक है वह है संधि एवं समास। ठीक है, संधि एवं समास, भेद एवं उदाहरण सहित। तो यहाँ संधि के प्रकार हमें तैयार करने पड़ेंगे उदाहरण सहित और समास के भी प्रकार उदाहरण सहित, लेकिन इनसे संबंधित जो क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं वो इनके उदाहरण अधिकतर आते हैं। ठीक है, समास के उदाहरण आ जाते हैं या संधि के उदाहरण, तो वह हम तैयार करेंगे। इसके लिए अलग से वीडियो आएगा जिसमें हम हर टॉपिक की अच्छे से तैयारी करेंगे। इसके साथ एक वीडियो ऐसा भी बनेगा जिसमें हम सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करेंगे। इसके बाद है वाच्य, तो वाच्य में आ जाएंगे वाच्य किसे कहते हैं और वाच्य के प्रकार। इसके बाद है क्रिया के भेद एवं क्रिया विशेषण, तो यह भी हमें तैयार करना है। अगला जो टॉपिक है वह है मुहावरे एवं लोकोक्तियां। तो यहाँ मुहावरे और लोकोक्तियां किसे कहते हैं, इन दोनों के बीच में अंतर और इनके उदाहरण हमें तैयार करने होंगे। अनेकार्थी शब्द के उदाहरण सारे तैयार करने होंगे और वाक्यांश के लिए एक शब्द, तो यह भी एग्जाम में आते हैं। इसके बाद अगला टॉपिक है वाक्य के भेद अर्थ के आधार पर। तो अर्थ के आधार पर जो जो वाक्य के भेद है वह हमें तैयार करना है। इसके साथ ही यह जो टॉपिक इसमें से जो प्रश्न बनते हैं वह है वाक्य रूपांतरण। तो एक प्रकार का वाक्य दे रखा होता है उसे दूसरे प्रकार के वाक्य में बदलने के लिए आता है प्रश्न अधिकतर, तो यह भी हम तैयार करेंगे। इसके बाद है शब्द शक्ति का सामान्य परिचय। तो सामान्य परिचय में शब्द शक्ति की परिभाषा, इसके प्रकार और प्रकार की परिभाषा और उदाहरण, ये सब हमें तैयार करना होगा। इसके बाद जो है अपठित काव्यांश या गद्यांश, तो अपठित गद्यांश या काव्यांश भी हम तैयार करेंगे। इसके साथ ही यह भी समझेंगे कि इन प्रश्नों को किस तरह से हल करना पड़ करना होगा आपको एग्जाम में, और काव्यांश और गद्यांश में से क्या करना आसान होगा और क्या आपको करना चाहिए एग्जाम में, यह हम अच्छे से समझ लेंगे। तो इन सबसे संबंधित वीडियो चैनल पर आ रहे हैं, हम पूरी ही तैयारी करेंगे। इसके बाद है पत्र लेखन। तो पत्र लेखन में पत्र और प्रार्थना पत्र दोनों ही शामिल होते हैं, क्योंकि पत्र लेखन में औपचारिक और अनौपचारिक पत्र होते हैं। औपचारिक पत्र वह होते हैं जो प्रार्थना पत्र होते हैं और अनौपचारिक पत्र में अपने भाई या संबंधियों को या रिश्तेदारों को हम जो पत्र लिखते हैं वह होते हैं। तो पत्र लेखन में हमें पूरी ही तैयारी करेंगे, पत्र की भी और प्रार्थना पत्र की भी। आपके दसवीं बोर्ड में कौन कौन से प्रार्थना पत्र आते हैं एग्जाम में अधिकतर और किस तरह से आपको लिखना है जिससे कि आपको पूरे अंक प्राप्त हो जाए, तो उसकी भी हम तैयारी करेंगे। इसके बाद जो अगला टॉपिक है वह अनुच्छेद लेखन, संवाद लेखन, विज्ञापन लेखन और सूचना लेखन। तो ये चार टॉपिक में से अथवा में से प्रश्न आएगा, ठीक है। जैसे या तो अनुच्छेद लेखन और संवाद लेखन आ सकता है, एक अनुच्छेद लेखन आ जाएगा, उसके अथवा में संवाद लेखन हो जाएगा, या फिर कोई से भी दो हो सकते हैं, जैसे संवाद लेखन आ सकता है या फिर इसके अथवा में विज्ञापन लेखन आ सकता है। तो इस प्रकार से चार टॉपिक दे रखे, इसमें से कोई दो ही एग्जाम में आएंगे और कौन से दो अधिक महत्वपूर्ण है हम उसकी तैयारी उदाहरण सहित करेंगे। इसके बाद जो अगला टॉपिक है वह निबंध लेखन रूपरेखा सहित। तो यहाँ हमें निबंध तो लिखना है लेकिन उसकी रूपरेखा भी बनानी है। किसी भी निबंध की रूपरेखा किस तरह से बनाते हैं और कौन कौन से इंपॉर्टेंट जो निबंध है आपके दसवीं बोर्ड एग्जाम में उसकी हम तैयारी करेंगे। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर कक्षा दसवीं बोर्ड एग्जाम का हिंदी व्याकरण का पूरा सिलेबस देख लिया है। और इस सिलेबस में से मतलब यहाँ जो जो टॉपिक दे रखे यही आपके सिलेबस में, और इससे बाहर से कोई सा भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो इसकी हम संपूर्ण तैयारी चैनल पर करेंगे। और यदि आपको हिंदी व्याकरण से संबंधित कोई भी कठिनाई है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। इसके साथ ही दसवीं हिंदी के सारे प्रश्नोत्तर क्षितिज के भी और कृतिका के भी बहुत ही सरल भाषा में चैनल पर दे रखे हैं। यदि आपने दे, नहीं देखे हो तो उनको देख लीजिए, जिससे कि आप आसानी से सारे क्वेश्चन आंसर तैयार कर सको और कॉपी में लिख भी सको। और दसवीं बोर्ड की संपूर्ण तैयारी चैनल पर होने वाली है, हिंदी व्याकरण की भी, और इसके साथ हम अंग्रेजी व्याकरण की भी तैयारी करेंगे, क्योंकि हमें दसवीं की संपूर्ण हंड्रेड परसेंट तैयारी करनी है। तो इस प्रकार से हमने देख लिया है दसवीं हिंदी व्याकरण का संपूर्ण सिलेबस। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।